असलाम लेकुम दोस्तों मैं सीमा श्रफी सीमा जलजीस फूड एंड व्लॉग में एक बार फिर से आप लोगों का वेलकम करती हूँ दोस्तों आज मैं लाई हूँ आप लोगों के बहुत मज़ेदार और टेस्टी सा तंदूरी चिकन की रेसिपी वैसे तो तंदूरी चिकन कई डिफरेंट तरीकों से बनता है मगर मैं आपको बताऊंगी इंस्टेंट तंदूरी चिकन जो रेडी मिक्स मसाला मिलता है हम उसे बनाएंगे और बहुत मज़ेदार और टेस्टी सा कई बार ऐसी कंप्लेंट होती है कई लोगों की के तंदूरी चिकन बहुत अच्छा सॉफ्ट सा नहीं होता है तो मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से हम उसे बनाएंगे और यह बहुत मज़ेदार और बहुत सॉफ्ट जैसे रेस्टोरेंट में मिलता है बिल्कुल वैसे भी नहीं लेना है मिडियम साइस की चिकन लेना ए sort Đेज़ए एक मुरूगी's के साइसे करवा के एस तरह से कट कर द लगया है कट मैंने खर में लगा के भी देता सोंफ वाला तो ब्सक्तम धाओ होना चाहिए औरे है ग één देखिए जो कट करे हुए पीस है इसमें मैंने 8 घंडे पहले निम्बू और नमक डाल के रख दिया था तो निम्बू और नमक डालने से सॉफ्ट हो गया है यह तो आप चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं बनाने का तरीका मैं आपको बता दूँ यह मार्किट में रेडी मि कर दिया है साथ ही मैं मैं इसमें फुड कलर और एक अंडा डाल भार दी है और आपको पसंद नहीं तो आप नहीं भेड आल सकते हैं जिसमें का अंडा दाल दिया मासाला बहुत च्री चिंपका हो अब चार्प दो नहीं November कर लिबेए तो वहा वा-वा अच्छि से म मसाला लगा के से छोड़ देते हैं और देखिए आदा गंटा हो चुका है मसाला लगा के जो हमने रखा था चिकन बहुत अच्छे से मसालों में एब्जॉब हो गया है अब इसे हम क्या करेंगे डिफ्राइ करेंगे तो मैं आपको बताती हूं आप अगर चाहे तो अवन में आपको 30 मिनट के लिए रखना है 180 डिग्री पे और मैं बना रही हूं इसे कड़ाई में तो कड़ाई में मैं डिफ्राइ करूंगी इसे तो चलिए हम इसे डिफ्राइ कर लेते हैं तेल मैंने गरम के लिए रख दिया है तेल अच्छे से गरम हो गया है और गरम होने के बाद इसमें मैं तंदूरी चिकन को फ्राइ कर लूंगी, तो देखिए, इस तरह से मैंने इसे ड्रीफ्राइ कर लिया है, दोनों सैट से, पहले एक सैट से पकने दीजिए, फिर पलट दीजी दूसरे सैट से, और अच्छे से जब यह गल जा एक सैट से, तो दूसरे सैट से भी प तो देखिए ग्रील जो मेरे पास है मार्केट में मिल जाती है, आप भी यस तरह से इस कमीवर को ला सकते हैं और ये देखिए फुल फ्लेम पे मै नहीं को व्ले मैं तंदूरी चिकन को मैंने रख दिया है और बस इख सेक वीडियो में जब तक के लिए इजाज़त दीजिए खुद्धा हाफूस।